चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास नाइन चाप्टर फॉस्ट नंबर सिस्टम्स एक्सरसाइज 1.1 नंबर सिस्टम्स की एक्सरसाइज 1.1 चलिए देखें क्वेश्चिन नंबर फॉस्ट को ध्यान से पढ़ेंगे इस जीरो और रैशनल नंबर डिए क्या जीरो सिस्टम्स नंबर सिस्टम्स है क्या जीरो रिख सकते लिए घ're है तो यह P upon Q के form का हो गया यह rational number हो गहले है गिए? Yes, 0 is a rational number ayes as के द्राइब अगे. Can you write it in the form p upon q? क्या आप इसको p upon q के form मिलिक सकते है? तो अपना answer हो गा yes we can write in the form of p upon प्र हम के लिए प्र प्र आपर p or q को ही इंटेजर से रहे हैंगे, integer मेरे तो 1 2 3 0 2-1-2-3 ऐसा कुछ भी ले सकते हैं लेकिन q is not equal to 0, q 0 नहीं होना चाहिए क्योंकि q 0 हो जाएगा तो not defined हो जाएगा, p 0 हो सकता है q 0 नहीं होना चाहिए, इस question में कितनी चीच पूछ रहा हूँ, इस 0 और rational number, क्या 0 rational number एक बात can you write in the form of p upon q, q क्या उसको p upon q के पाम में लिक सकते हैं बस यह दो चीच पूछ रहा है तो दोनों का अफन answer दे लेते हैं, इस 0 और rational number तो answer होगा अपना, yes, 0 is a rational number, yes, 0 is a rational number, yes, करके जवाब दोनों, can you write in the form of p upon q, क्या उसको p upon q के फाम में लिक सकते, yes, we can write in the form of p upon q, अगला answer yes, we can write it into, it into the form p upon q, हम लिखते हैं, yes, we can write it into the form p upon, हाँ, हम इसको p upon q के फाम में लिख सकते हैं, अब इसका reason लिख देते हैं कि वह ऐसा क्यों, as, यह 0 लिखा, अब जिरो को अपन ऐसा लिख सकते हैं, 0 upon 1 लिख सकते हैं, 0 upon 1, यह P हो गया, यह क्यों हो गया, is equal to p upon q, where q is not equal to 0, यह reason लिख दिया पनी, जे को p is equal to 0 हो जाएगा, q is equal to 1 हो जाएगा, q 0 नी होना चिया, p 0 हो सकता है, q 0 नी होना चिया, q 0 हो जाएगा, p 0 हो सकता है, q 0 नी होना चिया, is 0 a rational number, तो answer is yes, 0 is a rational number, can you write it in the form p upon q, to yes we can write it in the form p upon 2, और उसका reason as मतलब because होता है, 0 is equal to 0 upon 1 और 0 upon 1 को p upon q लिख सकता है, where q is not equal to 0, p 0 हो सकता है, तरलो आप इसको note, बस ऐसा simple सा जवाब देने है, कि one marker question एक मार्क के लिए आ सकता है, बस इतना simple आता नहीं लेकिन आ गया तो आपको लेगा, समझाया है, कर सकते हैं इसको, चलिए आगो, question number second, 0.6 rational numbers between 3 and 4, 3 और 4 के बीच में 6 rational numbers लिखना है आपको, अब देखिए rational numbers के बारे में आपको बता चुका हूं मैं आपको, कि जो number P upon Q के form में रहते हैं, where Q is not equal to 0, उनको rational number कहते हैं, जहां P और Q कुछ भी हो सकते हैं बस Q 0 नहीं होना है, ठीक है, तो आपको क्या करना है कि 3 और 4, तो 3 और 4 दो number हैं, इनके बीच में आपको 6 rational number लिखना है, कितने 6 लिखना है, तो देखो कैसे लिखेंगे और, सबसे पहले आप यहां पर लिख लो 3, एक number है 3, ठीक और दूसरा number क्या है, नीचे वाइल लाएंगे 4 दो, इस equal to और इसके भी equal to, अब इस 3 को, 3 के upon 1 कुछ नहीं है तो अपन क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं 3 upon 1, इसके denominator में कुछ नहीं रहता है, अब देखो यह 3 upon 1, P upon क्योंकि फ़र्म में आ गया, यह P हो गया, यह P हो गया, ऐसे हम 4 को क्या लिख सकते हैं, 4 को 4 upon 1 लिख सकते हैं, कोई परिशानी है ऐसा लिखने में कोई देखका थे यहां लिख सकते हैं, अब देखो इसका और इसका denominator सेम हैं, दो numbers के बीच में अपन infinite rational number लिख सकते हैं, बहुत सारे rational number लिख सकते हैं, तो यहां पर अपने कोрез six लिखने के लिए अच्छे लिखने हैं, तो सबसे पहले देखो कि तोनो के denominator सेम हैं, तो denominator अगर सेम है तो अच्छी बात है, और अगर सेम नहीं है तो पहले आपको इसके denominator को सेम बनादे है, टेनोमेटर को सेम कैसे बनाते है यहां पे पहले से क्वल है जब डिनॉमेटर एक वालो तो आपको क्या करना है इस पर फोकस करो मिन प्लस उप्स में क्या करना है कि लाइन पुर 一 सबसे पहले अब का देखना है अब 6 में 1 plus करो आपक तो 7 हो जाए, तो आप क्या करो इसमे 7 का multiply विकर भी करो और 7 का multiply निचे भी करो कहां से मिला आपने को यह number 6 plus 1 is equal to 7 यह कहां से मिला यह 7 अपने को यह 6 national 6 rational number calculate करना है तो मैंने 6 में 1 plus कर देता तो 7 हो अब यह 7 से multiply करो और 7 से divide हो इससे इसकी value में कोई difference नहीं आए कि 7 से 7 cancel हो जाएगा वापस आपको 3 upon 1 हो एक है इत्ता कर सकते है ऐसा ही आप क्या करो यह जो 4 upon 1 है इसमें भी 7 से multiply और 7 से divide तो कहां से आया है 7 हमको 6 rational number calculate करना था तो हमने उसमें 1 plus कर दिये तो 7 और इसी 7 को हमने उपर में multiply किये नीचे multiply किये इससे इनकी value में को difference लिया है आप इसको solve 7 बंजा 7 denominator में 7 आगे और numerator में 3 7 जा किता होता है 21 अब क्या लगा आपके इसमें multiplication table लग तो आपको 2 से लेके 20 तक के multiplication table याद होना चाहिए जिस बच्चे को याद नहीं है वो याद करके रखेगा मैं कल से पूछूँगा या आते हैं आपको पहले से revise करके रखना क्योंकि अपने calculation में टेबल की जडरत पढ़ेगी और table सही रीट करने से calculation सही होगा और अगर टेबल गलत पढ़े तो आंसर गलत हो जाए mathematics में सबसे ज्यादा यूज होने वाली चीज multiplication टेबल होती जो बच्चों को बच्च्पन से मैं कभी भी पूचू का आप से ऐक साल बात पूचुँगा नहीं बाद को जोр असे इतने जोर से बोलना कि जो फरीषिते हैं कमसे ये लोग सुन ले 114 अरे भी यार 1907 जा 133 1908 जा 153 1999 जा 171 1910 जा 190 कितनी गलती आया कब से याद कर रहा है कितने साल से याद कर रहे है तो याद कर क्या चल 3721 हो गया अब यहाँ पहले टेनोमेटर करेंट उकर लो 7 बंजा 7 7 फूर्जा पड़ो 7 का आता है तो 4 टाइम पड़ो 7 का नहीं आता है तो 4 का 7 टाइम पड़ो 47 जा 28 या 7 फूर्जा 28 सहीं पड़े यह टेबल सहीं पड़ेंगे तभी नंबर सहीं आएंगे यह समझ आ रहा है आपको इसमें 7 का multiply करके 21 upon 7 आ गया यह 28 upon 7 आ अब देखो denominator इसके से 7 इसके से 7 इसके कुछ नहीं करना है आप यह 21 upon 7 तो 3 को लिखेंगे इसको 7 से cancel करतेंगे तो आपस 3 मिल जाएगा आपको 7 से cancel करतेंगे तो 4 मिल जाएगा है वही नंबर 3 और 4 अब आपको 21 से बड़े और 28 से छोटे नंबर लिख देना है तो इसके बीद के 6 नंबर आगे लिखता हूं रागे तो रागे इस राइन नंबर गाइन कि bones蛋 नंबर आ इसक राइन मिद्ध और अपको आप एंब भूद रियों पूर के बीच में 6 लिखना में अपने कीदम्हीं और वाल आगे है, बस इसके और इसके बीच में आगे, इसका मतलब है 3 ए इसका मतलब है समझ आया आपको तो ऐसे इनके बीच में 6 लिखना है अब मान लीचे कभी कुस्चिन ऐसा बोलते था कि इनके बीच में 5 लिखो तो क्या करते हैं 5 प्लस 1 6 होता तो जो अपने 7 का मल्टिप्लाई करें आप उपर नीचे 6 का मल्टिप्लाई करते थे दोनों तो इसका डिनॉमे और ओर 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 अपन लिख दो आप ये डिनॉमें इड्रेस का इक्वल है तो इकवल करने के जुड़ रहतनी है आप देखो कि 6 लेचनल नंबर गाल्कुलेट करना है तो 6 में 1 प्लस करो तो 7 का उपर नीचे मल्टिप्लाई इसमें भी करतो इसमें मल्टिप्लाई कर तो 23 अपन सेवन पर 24 अपन सेवन फिर 25 अपन सेवन फिर 26 अपन 27 अपन सेवन बस रुख जाओं यहां पर अब आगे कर लिखें तो 28 अपन 7 यही वाला जाएगा आप पूर यह नहीं लिखना इसके बीच का रेंगे एक कांट कर लो 123456 तो ऐसे 6 लेचनल नंबर लिख सकते और ऐसा जरूरी नहीं कि आपके यही वाले आंसर आना चाहिए, कोई और भी आंसर आ सकते हैं, मैंने आपको बताया कि 2 रैशनल नमबर के बीच में इंफिनिट रैशनल नमबर होते हैं, कोई भी 6 लेखना है आपको ते, यह वाले 6 लेखना है, यह सबसे अच्छे लेखना है इससे बड़े भी दिख रहा है आपको और इसके बीच में भी लिख रहा है और दूसरे भी कोई हो सकते कई हो सकते अपने 6 लिखे चलि नेक्स्ट पुस्च्टन बता दो चलिए लेकर बस्चन नमबर था वाइव रेस्टन नमबर बेटिन 3 अपन 5 और 4 अपन 5 देखे 3 अपन क्वान 5 घो रहा से नंबर ये भी आपन क्यों के फामने ये भी वी अपन क्यों के फाम में इनके बीच में कितने पन अद्रूर लिखना 5 अוכ परलेट यां त्री अपन त्ट पर्वाइट अर यह ल्गोग टोर अइस शाम nut Wait I will democrat boyom यह अब देखो अपने को कितने राइशनल नंबर चाहिए 5 चाहिए तो 5 में 1 प्लस करेंगे तो कितना हो जाए 6 हो जाए सेटरी सेटरी सेटरेंगे चाहिए अप्सफिक्स का सेखस्तरेंऻ आप 6 का मिल्टिप्ला इपर करो और 6 का मुल्टिप्ला करेंगे अपर निचल आए 255 में इसमें भी 6 का मुल्टिप्लाइए कर दो और 6 से दोबर कर सकते ऐसे काप करें अफंने पहले देख रहे कि टेनॉमिटर रीक पर होना चीए टेनॉमिटर 55 था इसके पहले बाले में 1 वन था जैसे टेनॉमिटर रीक पर जितना नहा दे को कितने नमबर चाहिए 5 चाहिए तो 1 प्लस करो 6 6 का उपर निचा मुल्टिप्लाइए कर दो बस इसको सॉल तर तर फाइप शिक्स चा 30 टेनॉमिटर में 30 आ जाए और उपर मुल्टिप्लाइए करेंगे 3 6 चा 18 मुल्टिप्लाइए करना है एपन लग रहे इसी कर्टिए इधर 5 60 आ 30 टेनॉमिटर में 30 आ गए नमबरेटर में 4 60 आ 24 और का टेबल आता न और का या 6 का टेबल जरूर यह बिना टेबल के मैथमेडिक्स में इंसान जिंदा ही नहीं रह सकता बस फट से मर जाएगा पहले कुस्चिन आया आपके सामने आपको टेबल नहीं आ रहे है यह आप टेबल गलत पट पट रहे तो कुस्चिन गलत हुए तो सब से इंप्रोडिन चीज क्या हुआ हुए मुल्टिप्लिकेश तो क्या हो जाय गई हमिए दियर्फो डियर्फो इसवार इसषार यह का नोंबॉर्स फाइव रैश्नल नॉंबर्स बेट वेडित वेडिमेच आने शॉट में आयसा लिखती है थ्री अपॉन पाइप एगड द्वर अपॉन फार पाइव फाइन अग त्री अपॉन और अपॉन प्लस करेंगे तो चुन्टीन अपॉन 40-00 fundamental क्या है नंटीन अपॉन 30 सिटोनटीटी오 अन्फोनप्वास करेंगे तो फंटीन अपॉन 30 हुआ नमीन कातार शौने करेंगे तोसुन्टीटाई अपॉन बस वन प्लस करेंगे तो 24 अपन 30 ये वाला आजागा तो लिखने के जुरुरत नहीं है को एक बस ब से इ侘ंगे जुरुरु अवे दूसरा question ये अचे एक और अंगो हम लौकत के जो लिखेंगे एक खॉस्ट्यन और अजागो 4 rational numbers, 2 upon 7 and 3 upon 6, 2 upon 7 and 3 upon 7, practice के लिए, इन के बीच में आपको कितने rational number लिखना है, 4 लिखना है, प्रोर लिखना है, लिखना है, 2 upon 7 लिखना है, और लिखना है, दोनों भी rational number, ये भी rational number, ये भी rational number, दोनों के denominator same है, denominator same है, नही हो तो फिर उसको same करना हो, ये 2 upon 7 input, अपने किसका into करें, कितने number लिखना है, अपने को 4 लिखना है, तो 4 में 1 प्लस करो तो क्या हो जाए, तो 5 होगा, तो इसमें क्या करो, 5 को multiply और 5 को divide करता है, इसमें भी 5 को multiply और 5 को divide करता है, इसको लिखो 5 upon, 2 upon 7 into 5 upon 5, यहाँ पी पी ऐसी करो, ये 3 upon 7 है, इसमें भी 5 से multiply और 5 से divide करता है, अब इसको solve करो, 7 5 से 35, यहाँ पर 2 5 से 10, यहाँ भी ऐसी करो, 7 5 से 35, और 3 5 से 15, अब ये 10 upon 35 और 15 upon 35 के बीच में आपको 4 लिखना है, तो ये 10 से बढ़ाते जाओ है कि 11 upon 35, 12 upon 35, 13 upon 35 और 14 upon 35, बस हो जाए, therefore, the required rational numbers between 2 upon 7 and 3 upon 7, और 2 upon 7 और 3 upon 7 के बीच में आपको 4 rational number या 4 rational number लिखना है, तो क्या हो जाएगा पहला, ये 10 plus 1 करेंगे तो 11, 11 upon 35, 1 plus करेंगे 11 में तो 12 upon 35, 12 में 1 plus करेंगे तो 13 upon 35, 13 में 1 plus करेंगे तो 14 upon 35, बस चारी चाहिए थे आपको, आप 1 plus करेंगे तो 15 upon 35 वाला आजागे तो करने की जडरत में काउंट करो, तो इसमें denominator equal थे, अब कभी ऐसा भी question आ सकता, आपको इसमें denominator अलग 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 अब मैं एक question और बताता हूं, आपको इसमें denominator अलग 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 लेते हैं, फिर उसको equal करेंगे और फिर अपन rational number थे, ठीक, शे, अगला question है, ये दि एक्स्टा question है, 5.5 rational numbers, कित्ते भी एक्सप्ते हैं, 5 rational numbers, रेट वेन, 2 upon 3 and 3 upon 2, देखो, 2 upon 3 और 3 upon 2, जोनो rational number है? है, इनके बीच में 5 rational number लिखना है, तो पहला number है, 2 upon 3, और दूसरा number है, 3 upon 2, अब देखो, इसका denominator 3 है, और इसका denominator 2, अब देखो denominator अलग अलग हो, तो अपने को denominator एक जैसा करना पड़ेगा, जैसे अभी था, 30, 30, 30, 35, 35, ऐसा, 3 और 2 का LCM कित्ता होता, 6 होता है, मतलब आपने को denominator को 6 बनाना, तो 6 बनाने के लिए 2 upon 3 को आप जैसा को ऐसा लुखे पहे, अब सोचो, कि अपन इसमें किस quantity का multiply करें, 3 तो है नीचे, किस quantity का multiply करें, कि 6 हो जाए, देनामेटर, पता, 2 का, यहाँ पर 2 से multiply करो, नीचे, आप नीचे नहीं कर सकते है, आपको ऊपर नीचे 2 का multiply कर, पहले नीचे 2 का करना है, नीचे 2 का क्यों करें, अपने को 6 बनाना है, इसका मतलब अपने को 6 बनाना है, तो इसका मतलब अपने को 6 बनाना के लिए अपने पास पर इनामेटर में already 3 है, तो आप सोचो कि अपन कौन सी quantity का multiply करेंगे, कि 6 हो जाएगा, तो 2 का multiply करतेंगे, denominator में 6 हो जाएगा, तो मैंने denominator में 2 का multiply करतें, आप mathematics, ऐसा नहीं बोलता है गोगोगँवे निम्हेटर में 2 का multiply करना पड़ेगा, तो मैंने numerator में 2 का multiply करतेंगे, इसका मतलब अपने 6 हो जाए, कि 6 होजाए, किसका त्री का करना पड़ा है यहां पर नीचे 3 से कर जिता है यह 3 3 थ्री कैंसल हो जाएगा आप वापस 3 अपन टो बंजाए अपतेको इसका इन्टु करेंगे तो 3 तू जा 6 इसका इंटु करेंगे तो 3 तू जा 6 यहां पर में लिख देता हूँ, since LCM of 3 and 2 इसलिए हम नहीं यहां पर 2 से multiply और 2 से divide कर इसका मतलब यह यह 2 था है यहां पर LCM 6 चाहिए इसलिए 3 का multiply और 3 से divide कर यह 6 हो जाएगा, यह भी 6 हो जाएगा ऐसा concept लगाएगा, अब इसको solve करो 3 2 जा 6 और 2 2 जा 5, इसको भी solve करो 3 2 जा 6 और 3 3 जा 9, अब देखिए अब denominator equal हो गए, इसका denominator 6 हो गए इसका denominator 6 हो गए, जब denominator equal हो जाते हैं पहले तो रहते थे, अब जब नहीं है तो denominator को equal करना पढ़ेगा है ऐसा, करें, अब देखो कि आपको कितने number point out करने, 5, 5 करने, तो 5 में one plus करो, कितना हो जाएगा, 6, तो 6 का multiply और divide करो, यहां 6 का multiply करो, और 6 से divide करो, इसमें भी 6 का multiply करो, और 6 से divide करो, अब क्या हो जाएगा है, नीचे multiply करें, तो इसमें एक प्लस कराएगा है, तो इसमें एक प्लस कराएगा है, तो इक ट्ते लिखना है, तो एक लुटलो 25, 36, फिर ले, ले करो टिक लीचब लुटलो यथेगा है, तो इसमें यहां, जीत्ते लखना है, यहां पूरर तो इसके पहले। एक लेक लुटलो तो 5 लुटलो, जीदे देते हैं, यहां पूर इसमें एक एक प्लस करते जाएंगे उपर इसमें एक प्लस करते जाएंगे उपर एक एक बढ़ाते जाना देनोमेंटर तो 36 ही रहेगा सकता समझ में आया आपको डेनोमेंटर कैसे इकवल करना है यहां पर इसको इसका मल्टिप्लाई करो नीचे उपर भी मल्टिप्लाई करो यहां पर इसको 6 बनाने तो किसका मल्टिप्लाई करो आपको उपर भी 2 से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा यह बैलन्स होगा अपने को 6 चाहिए तो किसका मल्टिप्लाई करना पड़ेगा तो किसका मल्टिप्लाई करना पड़ेगा यह कितने रेटन नंबर चाहिए अपने को 5 चाहिए तो एक प्लस करो उसमें 6 स्टिप्लाई करो 6 से सिक्सरे डिवाइड करो इसमें भी 6 से मल्टिप्लाई करो 6 से डिवाइड करो if you are quicker 36 हो गया ओर सिक्सरा्ट ट्वंटिफूर यह त्वन्टिशस होगा यह सिक्सरा trained उसके बीच में जितने चाहे उतने ब्राश्ट तो पहला question तो आसान था जिसमें denominator सेम था जिसमें denominator सेम नहीं है वो मैंने बताया आपको denominator ऐसे से नहीं हो एक question और बताये को ऐसा denominator equal करने वारे एक और बस उसके बाद में फिर आप s5 के question लेके practice करसे फिर आपको समय बाद में एक question और लेके बास आखरी question फिर आपकी एक exercise के question बदागे तो extra question point six rational number किते भी ले सकते हैं ऐस जातां गो numbers betwin 4 upon 5 and 5 upon 4 upon 5 or 5 upon 7 यह तो number है इनके बीच में आपको कितने रेस्नल नमबर लिखना 6 लगे तो डेनामिनेटर अलग अलग है एक का 5 एक का 7 अपन यह तो यह तो नमबर है अब देखों यह 5 और यह 7 यह 5 और 7 का डेनामिटर एक बने तो डेनामिनेटर एक बने के लिए 5 और 7 का अल्सियम कित्ता होगा अल्सियम और 5 & 7 बताओ किता हो ऐसा छोटे छोटा नमबर पताओ अडो नमबर से डिवाईड है 35 5 7 जा 35 अब इसका डिनामेटर कित्त बनाना पड़ेगा आपको 35 कि अपने को यहां पर डिनामेटर में 5 ए अपने को 35 चाहिए तो 5 से 35 को डिवाइड कर देख लो 7 अब ओच्छों, 3735 यहांद रहेगा तो अपने अभांपना से तक है तो 7 से ऊपर नीचे मैं पॉर 17 चाहिए तो गुछीन नाए, तो फाइब आईरो, पर नहीं कि मॉल्टिप्लाई करो मुछॉब अपु धरी फाइब करने देन्यॉम्ट को एक हशाना, इसको एक्रूंपल करसार Sydney Light है đफ करने यह 75-35 या 5-7-35 यह एक ही बात है 55-25 देखो दोनों नंबर के अपॉन में 35 आगे 35 अब क्या करना है आपको अप अपने डिनोमेटर एक्वल कर ली अब आपको देखना है कि कितने रहतनल नंबर चाहिए 6 चाहिए तो एक प्लस करो तो 6 प्लस 1 कितना होता है 7 तो 7 से उपर नीचे मल्टिप्लाई करो इसमें 7 का कर लो इसमें भी 7 से कर लो नंबर भली बढ़ा वाजा आगाली कि यह प्रोसीजर है इसमें कभी नंबर कम नहीं पड़े इन्टू 7 और इन्टू 7 एक ज्यादा लेने के लिए कभी नंबर कम नहीं होंगे अब अब यह नंबर थोड़े से ठीक है ना इसमें 7 का मल्टिप्लाई करना है इसमें 7 का मल्टिप्लाई करना है और उपर 7 और निचे से अब यह 35 में 7 का इंटू करना पर लाए करो 7 5 से 35 का 5 करी और 1 बच्छा 7 3 जा 21 21 और 3 कितना होदा 24 245 आगे इसमें भी 245 आगे अजाएगर 245 25 अच्छा निचा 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 आगे 245 इसमें अब यह 7 का 28 में करो तो 7 8 जा 56 6 5 जाएगर 14 और 5 19 196 यहां पर 7 का इंटू करो 75 जा 35 का 5 7 जा 14 14 प्लस 3 70 15 175 जेको यह 196 अपॉन 245 आया यह 175 अपॉन 245 आया अब यह नंबर छोटा है और यह नंबर बड़ा है तो अपन इससे इसमें वन में प्लस करो इसमें प्लस करते आपके बराबर है दोनों के 245 245 तो यह 75 पर 176 178 ऐसा प्लस को क्योंकि इसमें अगर प्लस करें तो बाहर चले जाएंगे अपने क्या होना था यह वाला नंबर पहले लिखना था और यह वाला नंबर बाहर नंबर लेकिन आपको गलती से लिखा गया तो रहें दोस्ते कलेवालो तो इससे बड़ा नंबर हो जागा आपए बाहर चले जाएंगे याखी फ्ट्रासर से अट्यान रहें तो यहाँ थो इस फिक्स रॉर्म था रेत्वा six rational numbers rational numbers between four upon five and five upon seven यह ऐसी problem की वारी मालूम है यह बाला नंबर तो बड़ा है और यह बाला नंबर शोता है अभी ऐसा घुना के देडिये था आपको इसको देखने अब यह डेनामिनेटर में तो 245 इसमें एक एक प्लस करती जाओ यह जाएगा 176 upon 245 फिर 177 एक एक प्लस करती जाओ सिर upon 245 फिर 178 178 upon 245 फिर 179 upon 245 तो और होगा एक प्लस करती जाओ आपको छोटे बाले में प्लस करती जाओ इस नंबर से बाहर चले जाएंगे वो इन दून नंबर के बीच में नंबर बोल रहा है आपस से बाहर निकल दाएंगे और क्षचन करना थे तो ऐसे क्वेश्चन आपके प्रेफरेंस की कताब में दिये रहते है यह थोड़े हायर ओडर के क्वेश्चन इसमें सोचना पड़े और यह ही मानली जी कभी आपको इन दून नंबर के बीच में नंबर बोल रहा है आप वो दून नंबर से बाहर निकल जाएंगे आपको चले एक क्वेश्चन और बसता है इसका यह आप प्रैक्टिस करनेंगे जाए तै की एक क्वेश्चन और बता रिकान आपको तो इसे यह हो नबर फूर स्टेट वेथर रिष्ट मेंट्स इंप पर निचे ज्टवन लिखे इसका रिशन नंबर आ इसका रिशन भी लिखक देना है कि क्यो वे पिवे अगभु तो फॉस है पस्त वाला इसन भी जितने भी every natural number is a whole number, true है, yes, इसको लिखते हैंगे true, अब इसका reason as natural numbers 1, 2, 3, 4, 5 यह रहते हैं और यह सबके सब whole number भी है, as, इसका reason लिखते हैं as natural numbers 1, 2, 3, 4, 5, ऐसे बहुत सारी number रहेंगे, are all numbers, all numbers also, यह जितने भी natural number है तो यह भी all number है, इसमें एक और number को add कर देते हैं 0 को, तो पूरे के पूरे all number हो जाते हैं, 0 भी all number है, लेकिन यह 1, 2, 3, 4, 5 भी all number है, है न, all number, all number होता है, जो complete number है जिसके denominator में 1 आते हैं, तो जितने natural number है, उसमें अगर अगर अपन 0 को और इन्पूट करते हैं, तो वो भी all number है, लेकिन 1 भी all number है, 2 भी all number, 3 भी all number, 5 भी all number, वो नहीं सब all number, और 0 भी all number होता है, यह 2 है, सेकेंड वाला देखिये इसका, every integer is a whole number, जितने भी integer होते हैं, वो whole number होता है, आपको, integer 0 भी होता है, positive भी होता है, और negative भी होता है, जितने भी integer हैं, वो सब whole number होता है, तो कैसा आईए, false है, है न, false, false, अब क्यों false है भई, integer जो होते हैं, वो negative भी होते हैं, तो negative number, whole number थोड़ी होते हैं, as integers minus 3, minus 2, minus 1, और और भी कोई integer लिख सकते हैं, अपन negative वाले, are not whole numbers, are not whole numbers, लेकि यह जो negative number से, यह whole number थोड़ी है, integer है, minus 3 भी integer है, minus 2 भी integer है, minus 1 भी integer है, लेकिन whole number नहीं, whole number कुन से होते हैं, 0, 1, 2, 3, 4, 5 भी होते हैं, तो यह statement false है, एक और इसका आखरी, इसको लोगी होता है, रोसा खुलने का टाइम होरा, क्वास, कितने का डाइम हैं, 39 क्या लेको, एक लास्ट बन देखो, third, every rational number is a whole number, जितने भी rational number होते हैं, वो whole number होते, प्रोए कि पॉल से, false है, false, यो है भी false, जितने भी rational number होते हैं, whole number होते हैं, तो as 1 upon 2, यह 1 upon 2 क्या है, यह rational number है, है rational number लेकिन यह whole number नहीं, 1 upon 2 is a rational number, एक लिया में नहीं और वाच सार दे सकते हैं, but it is not whole, है यह पुरानी थि, उसमें टी लिखा था, इसमें अफ लिखा था, यह एक रिजन भी लिख सकते हैं, ऑलेकिन सही रिजन लिख रिखा लेकिन, ठीक आपके आट सेना पर टूदे